एक बार रमेश नाम का व्यक्ति बैलगाडी में रनाज के बोरे लादकर शहर ले जा रहा था तबी अचानक गद्धे में बैलगाडी पलट गई रमेश बैलगाडी को सीधा करने की कोसिस करने लगा थोड़ी ही दूर पर पेर के नीचे बैथे रहगीर ने रमेश को आवास दी अरे भाई परेशान मत हो आजाओ पहले मेरे साथ खाना खालो फिर मैं तुम्हारी गाडी सीधी करा दूँगा रमेश धन्यबाद पर मैं अभी नहीं आ सकता मेरे दूस्त बशीर नाराज हो जाएगा राहगीर अरे तुमसे अकेले नजी उठेगी गाडी आओ खाना खालो फिर दोनों मिलकर उठाते है रमेश नहीं बशीर गुस्सा हो जाएगा राहगीर अब मान भी जाओ रमेश ठीक है आप कहते हैं तो आ जाता हूँ खाना खाने के बाद रमेश बोला चलो चलते हैं गाडी के पास बशीर गुस्सा हो रहा होगा राहगीर ने मुस्कुराते हुए कहा तुम इतना दर क्यूं रहे हो बैसे इस समय कहा होगा बशीर रमेश कारी के नीचे दबा हुआ है